बॉलीवुड इंडस्ट्री में कई ऐसे एक्टर्स हैं जिन्हें हीरो बनने की इनिशियल एक्टिंग जो है वो Salman Khan ने दी है। अर्जुन kapoor को फिटनेस की ट्रेनिंग Salman ने दी है। वो अपने जीजा आयुष को भी ट्रेनिंग दे चुके हैं। ज़हीर इकबाल जो उनके दोस्त के बेटे हैं, उसके लिए भी Salman उसे तैयार कर रहे हैं हीरो बनने के लिए, ऑलरेडी उसे लॉन्च भी कर चुके हैं। पुलकित सम्राट भी एक नाम है। ऐसे कई लोग हैं जिनको Salman ने अपने अंडर रखकर ट्रेनिंग दी है कि एक हीरो बनने के लिए तुम्हारी किस तरह की बॉडी होनी चाहिए। इन्हीं में से एक शख्स Hrithik Roshan भी है। लेकिन जिस तरह से Salman और अर्जुन का रिश्ता आगे चलकर ख़राब हुआ, वैसे ही एक टाइम ऐसा आया जब Hrithik Roshan और Salman में भी दूरियां आई। तो आज के इस एपिसोड में मैं आपको Hrithik Roshan और Salman की बिगेस्ट फाइट के बारे में भी बताऊंगी। Hrithik Roshan जब इंडस्ट्री में आए थे और kaho na pyaar hai फिल्म में उनका जो लुक था या उनकी जो बॉडी थी उसको बहुत प्रेस किया गया था। और तब कई बार इंटरव्यूज में Hrithik ने बताया कि कैसे Salman Khan ने उन्हें बॉडी बिल्डिंग की बहुत सारी टिप्स दी और Salman की गाइडेंस उनके लिए बॉडी बिल्डिंग में बहुत ही इफेक्टिव साबित हुई। साल दर साल बीतते गए, Hrithik Roshan बड़े स्टार बनते गए, Salman भी अपनी फिल्में करते रहे। प्रॉब्लम इन दोनों में तब आई जब Salman ने एक कहानी जो उन्हें लगता था कि एक फिल्म में तब्दील हो सकती है और उन्होंने अपने बेस्ट फ्रेंड जिस पर उन्हें सबसे ज़्यादा विश्वास था, संजय लीला भंसाली, उनको वो कहानी सुनाई और कहा कि इस पर फिल्म बनाते हैं, आप चाहेंगे मैं जिस तौर पर उस फिल्म से जुड़ जाऊंगा। संजय लीला भंसाली को जब ये फिल्म की कहानी Salman ने सुनाई तो उन्हें भी अच्छी लगी और उन्होंने तुरंत उस फिल्म की प्लानिंग कर दी और फिल्म की अनाउंसमेंट कर दी। लीड हीरो बताया फिल्म का Hrithik Roshan. और वहीं से Salman Khan का दिमाग खिसक गया कि कैसे इतने अच्छे दोस्त होने के बावजूद संजय लीला भंसाली ऐसा कर सकते हैं। इतना ही नहीं, कहानी तो चुराई ही, Salman की जगह Hrithik को लिया उस फिल्म में और हीरोइन के रूप में कास्ट किया ऐश्वर्या राय, जिससे सख्त नफरत थी Salman Khan को। और इस फिल्म से ही Salman Khan बड़े नाराज हो गए संजय लीला भंसाली से और Hrithik Roshan से भी, क्योंकि जाहिर सी बात है इंडस्ट्री का एक चलन है कि जब किसी फिल्म के लिए किसी बड़े एक्टर से बात चल रही होती है तो दूसरा एक्टर उस फिल्म को साइन करने से पहले उस बड़े एक्टर से कंफर्म कर लेता है कि आपकी कहीं बात तो नहीं चल रही है, क्या मुझे इस फिल्म में काम कर लेना चाहिए। लेकिन Hrithik ने ऐसा किया भी नहीं, Hrithik ने डायरेक्ट इस फिल्म में काम कर लिया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरीके से पिट गई। और यहाँ से मिल गया Salman Khan को मौका संजय लीला भंसाली को सुनाने का। अवार्ड फंक्शंस में कई ऐसी जगह आई जब Salman Khan ने संजय लीला भंसाली को खरी खरी सुनाई। इसी दौरान Salman ने एक मीडिया इंटरेक्शन के दौरान गुजारिश फिल्म के बारे में टिप्पणी करते हुए कहा कि अरे उस फिल्म को तो कोई कुत्ता भी देखने नहीं गया। तो जाहिर सी बात है, ये बात ना संजय लीला भंसाली को पसंद आई ना ही Hrithik Roshan को, और ऐश्वर्या राय को पसंद नहीं भी आई हो तो वो रिएक्ट ही नहीं करती Salman के मुद्दों पर। Hrithik Roshan के लिए ये उनके करियर का सबसे चैलेंजिंग रोल था, क्योंकि थ्रू आउट फिल्म में वो बेड रिडन थे और उन्हें एक्टिंग भी करनी थी। काफ़ी टफ किरदार उन्होंने निभाया था, इसीलिए ये फिल्म उनके दिल के बेहद करीब थी। तभी Hrithik Roshan करण जौहर के शो में गए थे और करण जौहर जो कि जाने जाते हैं इंडस्ट्री में जख्म को कुरेदने के लिए, दुखती रग पर हाथ रखने के लिए, और करण जौहर को अपनी टीआरपी चाहिए थी, इसीलिए करण ने तब Hrithik Roshan से सवाल पूछा। उन्होंने कहा कि अगर Salman Khan से एक कुछ चीज तुम्हें छीननी हो तो वो तुम क्या छीनोगे? इस पर Hrithik Roshan ने कहा कि Salman हैं बहुत अच्छे, लेकिन कई बार मुझे ऐसा लगता है कि वो अपने आप को हर सिचुएशन में पीड़ित बताते हैं। उन्हें लगता है कि सब लोग मिलकर उनके खिलाफ कोई प्लानिंग कर रहे हैं और हर समय अपने आप को विक्टिम की तरह प्रेजेंट करते हैं। तो ये वो उनकी जो आदत है वो मैं उनसे छीनना चाहूंगा। इनफैक्ट उन्होंने तब Salman Khan को विक्टिम सिंड्रोम से ग्रस्त तक कहा था। एक और मीडिया इंटरव्यू में Hrithik Roshan ने Salman के गुजारिश पर कमेंट्स के बारे में कहा था कि मैंने Salman को हमेशा एक अच्छे आदमी के रूप में जाना है, मैंने हमेशा उन्हें चाहा है और उनकी तरफ बनने की कोशिश की है। वो हमेशा से मेरे हीरो रहेंगे और आगे भी रहेंगे। लेकिन हाँ, इस बात में भी कोई हीरोगिरी नहीं है कि आप किसी फिल्म का मजाक या किसी डायरेक्टर का मजाक सिर्फ इसलिए उड़ा दो क्योंकि उस फिल्म का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन आपकी फिल्म के जितना नहीं है। Hrithik Roshan ने कहा कि एक हीरो को कभी भी ये बताने की जरूरत नहीं होती है कि वो खुद कितना सक्सेसफुल है या सामने वाला उससे कितना कम है। मेरा ये मानना है कि अगर आप इतने सक्सेसफुल हो तो आपको और ज़्यादा ग्रेशियस और और ज़्यादा खुश रहना चाहिए। तो कुछ इस तरीके से Hrithik Roshan ने शब्दों का सही इस्तेमाल करते हुए Salman पर टिप्पणी की थी। Salman Khan की अगर बात करें तो उन्होंने Hrithik Roshan के पिता की फिल्म करण अर्जुन में काम किया था और ये फिल्म सुपर सक्सेसफुल रही थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली Hrithik Roshan के साथ Salman Khan के रिश्ते जो हैं कुछ खास नहीं रहे और उसका कारण थी ये फिल्म गुजारिश। वैसे Hrithik Roshan ज़्यादा कंट्रोवर्सीज में पड़ते नहीं हैं, लेकिन इस पर्टिकुलर फिल्म के लिए जब Salman ने भद्दी टिप्पणी की तो फिर वो खुद को नहीं रोक पाए। बॉलीवुड की बिगेस्ट फाइट में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.